नमस्कार, मैं हूं परवीन और आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। लोकसभा चुनाव 2024 से पहले 5 राज्यों के आए नतीजों के बाद एक बार फिर विपक्ष जो है यहां पर EVM को लेकर उसका हल्ला बोल जारी है। जो नतीजे सामने आए हैं उसने हर किसी को यहां पर हैरान और परेशान कर दिया है। सपा मुखिया Akhilesh Yadav समेत तमाम राजनीतिक दलों के नेताओं ने EVM पर सवाल उठाते हुए बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग की है। हालांकि EVM पर बीजेपी भी 2009 में सवाल खड़े कर चुकी है, लेकिन 2014 में केंद्र की सत्ता में आने के बाद से बीजेपी खुलकर EVM से चुनाव कराने के पक्ष में है। वहीं अब 2024 लोकसभा चुनाव नजदीक है, विपक्ष बैलेट से चुनाव कराने की मांग कर रहा है। विपक्ष का कहना है कि जिस तरह मशीन में चिप है उसे हैक किया जा सकता है। साथ ही ये भी कहना है कि जब दुनिया के सबसे ताकतवर देश में बैलेट से चुनाव हो सकता है तो हमारे देश में क्यों नहीं। वहीं राजनीतिक विश्लेषकों की अगर माने तो लोकतंत्र का हवाला देते हुए उन्होंने कहा है, जब समूचा विपक्ष बैलेट से चुनाव की मांग कर रहा है तो केंद्र सरकार एक बार फिर EVM की जगह बैलेट से चुनाव कराना चाहिए ताकि विपक्ष की आशंका दूर हो सके। जी हां, यहां पर विपक्षी पार्टियां लगातार EVM को लेकर सवाल खड़े कर रही हैं। खासतौर से जिस तरह से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के नतीजे आए हैं उन्होंने हर किसी को चौंका दिया है। मध्य प्रदेश में यहां पर हवा कांग्रेस की थी, लेकिन जीत जो है वो बीजेपी की हुई। वो भी जीत इस तरह की हुई है कि पूर्ण बहुमत के साथ यहां पर बीजेपी सत्ता में आई है। काफी बड़ी जीत हुई है जिसको लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। इस जीत को लेकर बीजेपी को भी भरोसा नहीं था। बीजेपी के इंटरनल सर्वे भी ये बता रहे थे कि मध्य प्रदेश में बीजेपी हार रही है, लेकिन उसके बावजूद यहां पर मध्य प्रदेश में बीजेपी की जीत होती है, जिसको लेकर सवाल उठना लाजमी है। विपक्षी पार्टियां चुनाव में जमीन पर जमकर मेहनत करती हैं, लेकिन जब नतीजे सामने आते हैं तो विपक्षी पार्टियों की मेहनत के अनुसार ये नतीजे नहीं होते। वहीं दूसरी तरफ बीजेपी की जो लहर जमीन पर नहीं दिखाई देती वो चुनावी नतीजों में सामने आ जाती है। अब इसलिए सवाल खड़ा होता है कि आखिर ये संभव होता कैसे है, कैसे? जी हाँ, ये बड़ा सवाल है कि आखिर जब वहां पर बीजेपी जीत ही नहीं रही थी तो कैसे इतनी बड़ी जीत बीजेपी को मिल जाती है। वहीं EVM की गड़बड़ी की भी खबरें लगातार बनी रहती हैं। अब इसी को लेकर विपक्ष मोदी सरकार पर EVM में गड़बड़ी का आरोप लगा रहा है। हाल ही में संपन्न हुए विधानसभा चुनाव के नतीजे देखने के बाद से ही विपक्षी पार्टियां मोदी सरकार और चुनाव आयोग पर सवाल खड़े कर रही हैं। कांग्रेस प्रमुखता से इस मुद्दे को उठा रही है, लेकिन अब कांग्रेस को समर्थन देते हुए Akhilesh Yadav ने भी इस मुद्दे को दोहराया है। हालांकि Akhilesh Yadav पहले भी इस मुद्दे को उठा चुके हैं। आपको बता दें कि बीजेपी आरएसएस ने EVM में बेईमानी करके पूरे देश में कंट्रोल कर रखा है। ये बयान भी यहाँ पर कांग्रेस नेता का है। देश बुरे संकट से गुजर रहा है, ये बात कही है कांग्रेस नेता उदित राज ने। उन्होंने आज सोशल मीडिया पर एक वीडियो साझा किया है और इस वीडियो में उन्होंने सीधे तौर पर EVM पर निशाना साधा है। तो क्या कुछ कहा है उदित राज ने EVM को लेकर, चलिए पहले वो देख लेते हैं।
छत्तीसगढ़ में दूर दूर तक चुनाव जीतने के आसार नहीं थे, लेकिन ये जीते। अगला लोकसभा अगर जीत गए तो इस देश के अंदर आगे चुनाव नहीं होगा।
आपको बता दें कि EVM को लेकर उदित राज पहले शख्स नहीं है जिन्होंने सवाल खड़े किए हैं और EVM को लेकर उन्होंने यहां पर जो गंभीर आरोप बीजेपी पर लगाए हैं वो आरोप भी नए नहीं हैं। आपको बता दें कि 5 राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे जो हैं वो पूरी तरह से यहां पर हैरान और चौंकाने वाले रहे। खासतौर से ये जो नतीजे आए हैं वो बीजेपी के लिए भी काफी चौंकाने वाले रहे। 3 हिंदी पट्टी राज्य यहां पर राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में बीजेपी ने पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार बनाई है, शानदार जीत हुई है। लेकिन यहां पर मध्य प्रदेश का बार बार जिक्र इसलिए किया जा रहा है कि मध्य प्रदेश में जो शुरुआत से जो रुझान आ रहे थे, जो एग्जिट पोल किए जा रहे थे, जो अनुमान लगाए जा रहे थे, उन अनुमानों में भी बीजेपी जो है वो जीत से काफी पीछे दिखाई दे रही थी। लेकिन उसके बावजूद मध्य प्रदेश में बीजेपी ने पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई है, इसलिए सवाल उठना लाजमी है। आपको बता दें कि अभी हाल फिलहाल में दिल्ली के अंदर 19 दिसंबर को यहां पर इंडिया गठबंधन की बड़ी बैठक हुई, जहां पर EVM को लेकर भी एक प्रस्ताव पारित किया गया है। आपको बता दें कि यहां पर Akhilesh Yadav सपा प्रमुख जो हैं वो इसको लेकर कई सवाल भी खड़े कर चुके हैं। उन्होंने कहा था कि अगर आप एक विकसित देश बनाना चाहते हैं तो आप विकसित देशों में प्रचलित मतदान प्रणाली को क्यों नहीं अपनाते। अमेरिका जैसा देश जो अर्थव्यवस्था में शक्तिशाली है, महीनों तक मतपत्र से मतदान कराता है। जापान जैसा देश जिसने EVM का आविष्कार किया, मतपत्र से मतदान कराता है। जर्मनी में उनके supreme court ने प्रतिबंध लगा दिया कि अगर EVM के माध्यम से मतदान किया जाता है तो ये असंवैधानिक है। साथ ही Akhilesh Yadav ने यह भी कहा कि केंद्र सरकार ने कहा है कि भारत दुनिया का सबसे विकसित और शक्तिशाली देश बनना चाहता है, क्या हमें अविश्वास और संदेह से मजबूत बनना चाहिए? इंडिया गठबंधन में भी हम EVM हटाने का संकल्प रखेंगे और ये संकल्प रखा गया था। बीजेपी भी सत्ता से बेदखल हो जाएगी। वहीं Akhilesh Yadav के इस बयान का समर्थन कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के साथ साथ और कई नेताओं ने किया है और उन्होंने खुद इस बयान को अपने ट्विटर हैंडल से भी साझा किया। अब देखने वाली ये बात होगी कि बाकी विपक्षी पार्टियां लोकसभा चुनाव से पहले इस मुद्दे को कितनी सजगता से लेती हैं, क्योंकि लगातार यहां पर यह मांग की जा रही है कि EVM को लेकर एक बड़ा आंदोलन करने की जरूरत है, जो फिलहाल यहां पर विपक्ष की तरफ से दिखाई नहीं दे रहा है। ना ही कांग्रेस की तरफ से, ना ही इंडिया गठबंधन के दूसरे दल EVM को लेकर कोई बड़ा कदम उठाते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार यहां पर इसको लेकर शिकायतें की जा रही हैं, चुनाव आयोग के दरवाजा खटखटाया जा रहा है और कई खत लिखे जा चुके हैं, कई शिकायतें दी जा चुकी हैं, लेकिन उसके बावजूद EVM को लेकर यहां पर चुनाव आयोग ने भी एक कह सकते हैं कोई सख्त कदम नहीं उठाया है, ना ही कोई सुझाव दिया है। जबकि ये मामला supreme court तक पहुंच चुका है, लेकिन वहां से भी EVM की जो समस्या है उसका समाधान निकलता नजर नहीं आ रहा है। इधर सोशल मीडिया पर भी EVM को लेकर लोगों की जबरदस्त प्रतिक्रिया देखी जा रही है। एडवोकेट भानु प्रताप भी EVM को लेकर बड़ी बात कह चुके हैं और उनके इस बयान को सोशल मीडिया यूजर ने यहां पर एक्स पर साझा किया है। उन्होंने कहा कि EVM के खिलाफ मोर्चा खोल दिया जाए, राहुल गांधी को भारत जोड़ो यात्रा फिर से निकालनी है तो EVM हटाओ के मुद्दे पर यात्रा निकालनी चाहिए। और क्या कुछ कहा है भानु प्रताप ने, चलिए वो भी सुन लेते हैं।
क्यों नहीं हट सकता है? EVM तो इतनी सी देर में हट सकता है, इतनी सी देर में।
इससे ज्यादा की जरूरत नहीं, इतनी सी देर में। मैं कह रहा हूं मोदी जी, अगर इस देश की जनता आपको इतना ही चाहती है, आपको इतना पसंद करती है, आप जनता के दिल में राज करते हैं, बैलेट पेपर से कराओ, EVM से नहीं। और फिर देखते हैं आप कितनी वोटों से जीत के जाते हो। गांधी बोले, सोनिया जी बोले, खड़गे साहब बोले, पूरी कांग्रेस पार्टी लीड करे और इंडिया गठबंधन को लीड करे इस EVM के मसले पर। राहुल गांधी को अगर अभी यात्रा निकालनी है तो EVM हटाओ भारत बचाओ यात्रा निकालनी चाहिए।
तो एडवोकेट भानु प्रताप का साफ तौर पर कहना है कि EVM में गड़बड़ी जरूर है। इधर साहिबा नंदा मोहिंती जो सोशल मीडिया यूजर हैं वो लिखते हैं, बुद्धिजीवियों का कहना है कि EVM हैक नहीं हो सकता क्योंकि इंटरनेट कनेक्टेड नहीं है, पर प्री प्रोग्राम करके रिमोट से तो किया जा सकता है, है ना? ये सवाल उन्होंने उठाया। इधर सोशल मीडिया यूजर एक और हैं सुनील यादव, वो लिखते हैं, लखनऊ में सपा कार्यालय के बाहर होर्डिंग लगाई गई है, इन पर लिखा गया है EVM हटाओ और देश बचाओ, EVM हटाओ बैलेट लाओ। सपा के युवजन सभा के पूर्व प्रदेश सचिव ने कहा कि अमेरिका की तरह बैलेट पर भारत में भी चुनाव हो। जी हां, ये मांग भी यहाँ पर सोशल मीडिया यूजर्स की तरफ से लगातार की जा रही है और सोशल मीडिया यूजर्स भी यहाँ पर जो हैं अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। उनको साफ तौर पर कहना है कि जब इस तरह के नतीजे आते हैं तो सवाल खड़े होना लाजमी है। आखिर मोदी सरकार जो है वो EVM की जगह बैलेट पेपर से चुनाव क्यों नहीं करा रही है? क्या यहाँ पर खुद बीजेपी भी इस गड़बड़ी में शामिल है? जो उस पर आरोप लग रहे हैं वो आरोप सही है, जबकि बीजेपी का कहना है कि जहां पर बीजेपी जीतती है और कांग्रेस हारती है तब जाकर इस तरह के आरोप लगाए जाते हैं और विपक्ष जो है वो EVM का रोना रोता है। आपको बता दें कि यहाँ पर इंडिया गठबंधन की जो 19 दिसंबर को दिल्ली में बैठक हुई थी, वहां पर भी EVM को लेकर उस मुद्दे पर एक अच्छी खासी चर्चा की गई और इसको लेकर कई दलों ने यहाँ पर जो सहमति दी है उसके बाद एक प्रस्ताव पारित किया गया है और इस प्रस्ताव को लेकर यहाँ पर सीपीआई नेता सीताराम येचुरी ने भी मीडिया से बात की थी, तो चलिए उनका भी ये बयान देख लेते हैं।
EVM को लेकर कुछ चर्चा हुई मीटिंग में?
बिल्कुल चर्चा हुई है, एक प्रस्ताव पारित किया गया, वो आपके बीच में बांटा गया, आप उसको देख लीजिएगा। वो हम ECI से उस सवाल को उठाएंगे।
सीट शेयरिंग को लेकर कोई
टाइमलाइन डिसाइड हुई है सर? सीट शेयरिंग कैसे होगी, स्टेट लेवल पे कैसे होगी?
आप चिंता मत कीजिए, बहुत काफी चुनाव से काफी पहले तय हो जाएगी। यार ये कौन प्रपोज किया?
ममता जी ने। जानकारी आ रही ममता जी ने।
आप थे?
हाँ सर, ममता जी ने कहा कि खड़गे जी को चेहरा होना चाहिए पीएम के लिए।
यार जो थे वहाँ पे मीटिंग में उनको पता नहीं, आपको पता है तो आप ही जवाब दीजिए।
तो सीताराम येचुरी का भी साफ तौर पर कहना है कि प्रस्ताव पारित किया गया है, EVM को लेकर सवाल जरूर है, इन सवालों का जवाब फिलहाल मिलता दिख नहीं रहा है, लेकिन एक बड़े आंदोलन की जरूरत है। एक आंदोलन ऐसा छेड़ा जाए जो EVM के खिलाफ हो और ये कदम जितना जल्द हो उतना अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर अगर विपक्ष जितनी देर करेगा उतनी ही जो वक्त है उसके हाथ से निकलता जाएगा, क्योंकि 2024 चुनाव काफी नजदीक है और ऐसे में अगर कोई EVM को लेकर बड़ा कदम यहां पर विपक्ष की तरफ से नहीं उठाया जाता है तो इसका घाटा जो है वो विपक्ष को उठाना पड़ सकता है, इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। ऐसे में EVM के खिलाफ सिर्फ आवाज उठाने से कुछ नहीं होगा, बल्कि सड़कों पर उतरना होगा और एक बड़ा आंदोलन छेड़ना होगा। जिस तरह के आंदोलन अब तक सामने आए हैं उसी तरह का बड़ा आंदोलन एक बार फिर विपक्ष की तरफ से होना बहुत जरूरी है। अगर EVM को लेकर शक है तो EVM के खिलाफ एक आंदोलन होना चाहिए। विरोध की आवाजें सिर्फ ट्विटर पर सिमट कर ना रह जाएं और सिर्फ अपने एसी कमरों में बैठकर रणनीति बनाने में वक्त जाया ना हो जाए। इससे जरूरी है कि आप लोग सड़कों पर आएं और EVM के खिलाफ एक बुलंद आवाज उठाएं और एक आंदोलन छेड़ें। ये बात लगातार की जा रही है। अब देखना यह होगा कि विपक्ष कब जागता है और कब EVM के खिलाफ यहां पर आंदोलन छेड़ा जाता है। आपको बता दें कि EVM जो है वो कई देशों में बैन है। भारत समेत कई देशों में EVM का इस्तेमाल तो किया जाता है, लेकिन एक रिपोर्ट के मुताबिक भारत के अलावा ब्राजील, मालदीव, नमीबिया, नेपाल, भूटान, मिस्र, फिलीपींस, बेल्जियम, एस्टोनिया, संयुक्त अरब अमीरात, वेनेजुएला और जॉर्डन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। वहीं अमेरिका समेत जो कई देश हैं वहां पर बैलेट पेपर से वोटिंग होती है, जबकि कई देशों में EVM को बैन कर दिया गया है। इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड और अमेरिका में EVM का इस्तेमाल नहीं होता है। इटली के नतीजे बदले जाने की आशंका पर इसे बैन लगा दिया गया था। जर्मनी, इंग्लैंड और फ्रांस में कभी EVM का इस्तेमाल नहीं हुआ, जबकि नीदरलैंड और इटली में EVM पर पूरी तरह से बैन लगा दिया गया है। जब इन देशों में EVM पर बैन हो सकता है तो भारत में क्यों नहीं हो सकता है? ये सवाल भी अब उठाए जा रहे हैं और 2024 का जो चुनाव है वो बैलेट पेपर से कराने की मांग विपक्ष की तरफ से की जा रही है। और देश की जनता जो यहाँ पर ये चाहती है कि देश में बदलाव हो, देश की राजनीति में बदलाव हो, उनका भी मानना है कि EVM को हटाकर यहाँ पर बैलेट पेपर से चुनाव कराया जाना चाहिए। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए dblive. नमस्कार।